Hello friends, welcome to Madhav Dresses. आज की वीडियो में देखिएगा फ्रेंड्स, ये सिल्क फैब्रिक से हम लड्डू गोपाल जी की बहुत ही सुंदर सी ड्रेस बनाएँगे। बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान ड्रेस। तो देखिए जो हमारी ड्रेस है वो कुछ इस तरह की है और जो ये ड्रेस हमने रेडी की है ये पाँच नंबर काना को आ जाएगी और छः नंबर काना को आ जाएगी। इसका यहाँ पर जो डायामीटर तैयार हुआ है ये लगभग साढ़े दस ग्यारह इंच का तैयार हुआ है, तो इसलिए हम पाँच और छः नंबर दोनों काना को बहुत ही आराम से इस ड्रेस को पहना सकेंगे। और बहुत ही आसान तरीके से मैंने वीडियो में समझाया है कि किस तरह से हम इस ड्रेस को बनाएँगे, इसलिए फ्रेंड्स आप वीडियो को पूरा देखिएगा, बिल्कुल भी बीच में स्किप मत करिएगा। और देखिए इसमें ना तो हमने बुकरम का यूज़ किया है, ना इसमें हमने अस्तर का यूज़ किया है। देखिए उल्टी साइड से दिखा देती हूँ आपको, कुछ इस तरह से है और बहुत ही प्यारी ये ड्रेस है। तो चलिए फ्रेंड्स मैं आपको सिखाती हूँ ये ड्रेस, देखते हैं हमने इसको कैसे बनाया है। वीडियो स्टार्ट करते हैं और तब तक अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अब आज की जो ड्रेस बनाएँगे उसके लिए देखिए हमने ये सिल्क फैब्रिक लिया है और बहुत ही प्यारा देखिए ये फैब्रिक है, तो आप किसी भी कपड़े से इस ड्रेस को बना सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए जो मेज़रमेंट मैंने इसका लिया है, चौड़ाई है यहाँ पर पट्टी की पाँच इंच और ये देखिए लंबाई भी दिखा देती हूँ यहाँ से, इस तरह से नापते जाएंगे। लंबाई देखिए इसकी है ये फोर्टी नाइन इंच, यानी कि हमें दस गुना लेनी होती है। जैसे पाँच इंच चौड़ाई है तो पचास इंच लेनी है, लेकिन ये मेरे पास एक इंच कम थी पट्टी तो मैंने फोर्टी नाइन इंच इसको ले लिया है। अब हमें क्या करना है, इस पट्टी के नीचे देखिए ना हम अस्तर का यूज़ करेंगे ना बुकरम के, और देखिए किसी भी चीज़ का यूज़ नहीं करेंगे। यहाँ पर ये देखिए उल्टी साइड है और ये है सीधी साइड। अब हमें यहाँ से क्या करना है, देखिए सीधी साइड इस कपड़े को थोड़ा सा ऐसे फोल्ड करते जाना है और हमें यहाँ पर देखिए टिश्यू रिबन का यूज़ करना है। तो मैं इसके ऊपर यहाँ पर देखिए इस तरह से टिश्यू रिबन लगाते चली जाऊंगी, पूरी पट्टी पर इसी तरह से टिश्यू रिबन को लगा लूंगी और यहाँ पर मैं दो बार इस रिबन को लगाऊंगी। पूरी पट्टी पर गोटे को देखिए हमने इस तरह से लगा दिया है दो बार, यहाँ पर एक के ऊपर एक चढ़ा करके मैंने दो बार इस गोटे को लगाया है। अब हमें देखिए यहाँ पर साइडों को लॉक करना है, तो यहाँ पर हम कैसे करेंगे, इसको भी देखिए थोड़ा सा ऐसे फोल्ड कर देंगे और फोल्ड करने के बाद फिर हम ये देखिए टिश्यू रिबन लेंगे और इसको भी थोड़ा सा यहाँ से नीचे से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके इसको यहाँ पर ऐसे रख देंगे और रखने के बाद इसको देखिए हम यहाँ पर ऐसे सिलेंगे। तो दोनों साइड से हमें ऐसे ही इस रिबन को यहाँ पर लगाना है। देखिए दोनों साइड पर हमने ये रिबन को लगा लिया है। अब इसके बाद हमें यहाँ पर प्लेट्स बनानी है, तो यहाँ से डेढ़ इंच की दूरी से एक प्लेट को उठा करके यहाँ पर ऐसे रखेंगे और यहाँ से इसको सिल देंगे। फिर डेढ़ इंच की दूरी से प्लेट को उठाएंगे तो यहाँ पर इस तरह से हमें प्लेट को लगाते जाना है। देखिए डेढ़ डेढ़ इंच की दूरी पर आप मार्क भी लगा सकते हैं और आपको अगर एक्सपीरियंस है तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। इस तरह से प्लेट उठाते जाएंगे और यहाँ पर सिलाई लगाते जाएंगे।
प्लेट्स बनाने के बाद अब देखिए हम इसकी कमर को मेज़र करेंगे यहाँ से। तो यहाँ से देखिए इसको ऐसे नापेंगे तो ये आई है हमारी देखिए यहाँ पर साढ़े छः इंच। अब हमें इसके लिए चोली बनानी है तो चोली बनाने के लिए देखिए हमें एक पट्टी को कट करना है और पट्टी का जो मेज़रमेंट हमने लिया है यहाँ पर देखिए ये है साढ़े बारह इंच है ये और इसकी चौड़ाई है, लंबाई में साढ़े बारह है और चौड़ाई में देखिए ये पाँच इंच है। अब इस पट्टी को देखिए, ये सीधी साइड है, सीधी साइड अंदर करेंगे और इस पट्टी को ऐसे फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके इस पर हम सिलाई लगा देंगे ओपन साइड और फिर इस पट्टी को पलट करके सीधा करेंगे। पट्टी को सीधा करने के बाद देखिए इसको हमें अच्छे से ऐसे हाथ से प्रेस करना है। आप आयरन से भी इसको कर सकते हैं और फिर उसके बाद हमें क्या करना है, देखिए दोनों साइड हमें यहाँ पर गोटा लगा देना है। इधर की साइड भी इस गोटे को हम ऐसे लगाएँगे और देखिए इधर की साइड भी इस गोटे को ऐसे सिल देंगे और सिलने के बाद पट्टी को बीच में से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके यहाँ से हम इसको कट कर देंगे। पट्टी को कट करने के बाद देखिए हम इसको इसके ऊपर थोड़ा सा चढ़ा करके रखेंगे, ज़्यादा नहीं चढ़ाना है हमें, इतना सा हल्का सा जो इसके ऊपर सिलाई अच्छे से आ जाए इस तरह से हमें रखना है। और रखने के बाद यहाँ से देखिए दो इंच की दूरी पर मैं सिलाई लगा लूँगी और सिलाई लगाने के बाद फिर देखिए इसको हम यहाँ से ऐसे मोड़ देंगे और यहाँ पर भी देखिए इसके ऊपर थोड़ा सा ऐसे रखेंगे और रखने के बाद एक इंच पर यहाँ सिलाई लगा देंगे। फिर सेम ऐसे ही हमें इधर से करना है। देखिए बीच में से जोड़ दिया, फिर यहाँ से जोड़ दिया और फिर इधर से इसको ऐसे मोड़ करके इसको भी हमें एक इंच की दूरी पर यहाँ तक सिल लेना है। अब ये चोली बन करके तैयार हो गई है, इसको हम लगाएँगे। देखिए इसके ऊपर जो हमने प्लेट्स बनाई थी तो यहाँ से देखिए हम कैसे करेंगे, या तो आप देखिए इसके सेंटर पर मार्क लगा लें और इसका सेंटर रख दें और फिर पहले एक साइड से सिल लें इधर से और फिर दूसरी साइड से सिल लें, या फिर आप इसको पहले मेज़र करके देख लें, नाप करके देखिए इस तरह से यहाँ से रखते जाएँगे और सिलाई लगाते जाएँगे। इस तरह से देखिए धीरे धीरे से इसके ऊपर रखें इस तरह से और यहाँ पर देखिए इस तरह से सिलाई लगा दें। तो इस तरह से हमारी ये चोली जुड़ जाएगी और एक सिलाई लगाने के बाद दूसरी सिलाई हम इसकी किनारे पर लगाएँगे। जैसे हमारे धागे निकल रहे हैं तो ये सिक्योर हो जाएँगे, नहीं तो ये वाली ड्रेस बहुत जल्दी फट जाती है अगर इनके धागे निकलते तो इसलिए हम यहाँ पर इसमें दो सिलाई ज़रूर लगाएँगे, एक पीछे लगाएँगे और एक सिलाई यहाँ पर आगे लगाएँगे। तो चलिए दो सिलाई लगा लेते हैं, फिर दिखाते हैं आगे आपको कि कैसे करना है। चोली को सिलने के बाद इसको देखिए हाथ से अच्छे से इस तरह से हम सेट करेंगे। यहाँ पर देखिएगा, यहाँ से पहले तो हम चोली को देखिए मिला करके ऐसे ऊपर से यहाँ से हाथ से प्रेस कर देंगे तो ये सेट हो जाएगी। यहाँ से भी हमें इसको ऐसे ही करना है और फिर यहाँ से देखिए ये घेरा मिला देना है। और उसके बाद देखिए जो हमने प्लेट्स बनाई हुई है इनको हम हाथ से अच्छी तरह से ऐसे प्रेस कर लेंगे तो ये प्लेट भी हमारी बहुत अच्छे से सेट हो जाएँगी। चाहे तो आप इसके ऊपर आयरन भी कर सकते हैं। और तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स हमारी बहुत ही प्यारी सी ये ड्रेस बन करके तैयार हो गई है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको कैसी लगी, कैसी लगी आपको आज की ये ड्रेस? अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में बेल आइकन भी प्रेस करिएगा जिससे कि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचेगी। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए राधे राधे।